नमस्कार मैं हो प्रदीम पिश्चो कर्मा और आप देख रहे हैं आज का मुद्दा और आज का मुद्दा है क्या भाजपा में होगा फिर बदल इस तरह की खाबरे आ रही हैं बारती जन्ता पार्टी के सीफ्त ने मीटिंग की, बहुत ही हाई लेविल की मीटिंग की, जिसमें स्वयम बढ़ान मंत्री ते लेकर के ग्राय मंत्री अमिस्था और उत्तर प्रदेश के संगटन मंत्री सुनील बंसल, राष्टिय जक्स जेपी नड़्डा समय समय तमाव और आरिसस के दक्तरत्रे होस्पोले शिर्कत की, उससे अंदाजा लगाए जा सकता है कि ये मीटिंग कितनी गंभीर थी, कितनी हाई लेविल की थी, क्योंकि भारती जन्ता पार्टिकले केंद्र की कुर्ची के बाद, अगर कोई सबसे महत्वपूर कुर्ची है, तो वो है उत्तर प्रदेश की, और यही कारण ह कि चुनाओं को लेकर के अभी सी रणीतियां बननी सुरू हो गई है, और इसमें इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए, कैबिनेट में भी फिर बदल की संभावना बढ़ गई है, क्योंकि प्रदान मंतरी के खासम खास और प्रदान मंतरी के बहुत ही भरो से मन्द एके शर होगा, इसी बीच में एक और बड़ी खबर है, कि डिप्टी सियंस केशो प्रसाद मौरिया को भी दिल्ली तलब कर लिया गया, उनको बुलाए गया है, उन्से क्या बात होगी, ये भी बड़ा देश्चात होगा, तो अब ये तैय हो गया है, कि उत्तर प्रदेंस में मारती पहले एक रिपोर्ट दिखा देते हैं, ये रिपोर्ट देखिए, उसके बाद इस पर सेट सेट करेंगे। करीब 80 विधान सबाचेतर ऐसे हैं, जहां तमाम कोश्चो के बाद भी भाजपा लोगसबाचुनाओ 2014, विधान सबाचुनाओ 2017 और लोगसबाचुनाओ 2019 में जीत हासिल नहीं कर सकी हैं। वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंद्र देव सिंग ने बीते दिनों कहा था कि मोदी योगी सरकार की योजनाओं के दम पर भाजपा 2022 में फिर प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आएगी। कारकरताओं को अब विधान सवाचुनाओं की तयारियों में जुटना होगा। प्रदेश अध्यक्ष के दावों से अलग हट कर अगर नजर डाली जाए तो बीजेपी में सांसद और विधायकों की नाराजगी बीजेपी के लिए नुकसान का सबब बने हुए है। सिर्फ विकास के दावों के दम पर चुनौ लगने वाली बीजेपी को समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। सब्सकार में आवेवस्थाओं का हवाला दिया था। उचसे साफ जाहिर है कि बीजेपी के हिस्ता अंसद और विधायकों में भारी नाराजगी और उनकी अंसुनी का खाम्याजा बीजेपी उठा सकती है। स्पेशल डेक्स के न्यूज इंडिया। सब्सक्राइब करते हैं। सब्सक्राइब करते हैं। जीपी सिंग साथ में राजनीतिक मिसले सक है। सिंग साथ आपका भी बहुत-बहुत स्वागात है। चीता विनीज शुकला जी से। विनीज जी क्या कहेंगे बड़ा पेर बदल संगत्थार में भी और संगठन में भी। परदीप जी अभी यह सब आप सबके चैनल के माधिम से इसे जिनाय में लेकिन अभी कोरोना की मामाली चल लही है। अभी जो बैटके में या जो भी दोड़े भाननी मुक्रबंती जी कर रहे हैं। उस कोविड प्रबंधन को लेकर के कर रहे हैं। चाहे वो गोंडा का आज दोड़ा हो या अन जगों का जो धर जिले में जा जा करके मानी मुक्रबंती जी कोविड प्रबंधन की जलकारी ले रहे हैं। और वैक्सिनेशन कैसे सुनिस्चित हो सके सभी विभागों के करमचारीयों को वैक्सिन कैसे जल से जल लगे। और तीसरी लहर को देखते हुए जिनके बच्चे चोटे हैं चार से दस साल के बारा साल के बच्चे जिनके हैं उनके अभिवावकों को बूत बना करके उनको जल्द से जल्द वैक्सिनेशन में सामिल किया जाए इस पर हमारी सरकार जोर दे रही है वी 23 जन्पदों में वैक् कि दिस तरह से हाइड लेविल मीटिंग हुई जान मंत्री नर्यन मोजी दे लेकर के ग्रहे मंत्री आरेशा के दत्रा से होस बोले संगटन्मंत्री सुनिर बंसर तमाम बढ़े लोग बैटे थे मीटिंग की ति उसके बाद एके शर्मा की मुक्रान मंत्री से मुलाकात हुए प्रदीप जी यह सब जानकारी आप सब को भी है लेकिन जब तक कि कोई निर्णाय किसी चीज़ का ना आ जाये तब तक उसकर चर्चा करना हमारे संगेशन के हिसाब से और जो हम लोगों को निर्देश है से साथ से हम लोग कह सकते हैं इसी जी सरकार में क्या काम बुस्कों क्या करना है ludzie हमारा संगें तैंक करेगा और जो बैठिके हुँ को रही तो अभी इस पर कहूंगा कि करोना की जो महामारी है उसको ले करके उसके प्रबंधन को ले करके और वैक्सीन कैसे पेज़ गती से जल्दी से जल्दी लोगों को स्रचिप किया जाए इस पर जो हम सब दे रहे हैं हमारे संग्टन के लोग हमारे सरकार के जी क्या आपके क्या तैयारी बाजपा ने तैयारी टेश कर दी है देखिए बाजपा की तैयारी तो वहीं से नजर आती है कि गंगा मा में इतनी सारी लाशें समा दी गई है और और जिनको देख के दिल भी दुखता है कि ऐसा आज हमारे राहूल जी ने टूइट किया कि ऐसे ऐसे परिवार क्या महसूस कर रहे होंगे उनकी क्या जो है कमी रही होगी कि उनको अपने परिजन को ऐसे छोड़ के आना पड़ा और वह अंतिम संसकार कर नहीं कर पाए तो यह तैयारी इनकी केंद सरकार मुझे मैं आपके कमेंट में इंटरेप नहीं किया मुझे भी मत करिए इनकी लेकिन मेरा सवाल दूत्रा था भारती जनता पार्टी ने तैयारी तेज कर दिये आप लोग का सरकार को कटगरे में खड़ा करिए मुझे कोई अपति नहीं है लेकिन जो सवाल है जो सब्जेक्ट है उस पर यह जिग लिए जी सब्जेक्ट देखिए बैठकता है तो बैठ जन हमसे बहुत दूर जा रहा है तो उसके लिए उन्होंने कुछ भी किया नहीं है तो आज आज नहीं तो आने वाले कल में 2022 में 2024 में पूरी तरीके से कॉंग्रेस पार्टी जो है लड़ेगी और आम जनता के लिए लड़ेगी आम जनता की लड़ाई जीते गी और भाटप रैली किये जा रहे हैं ऐसे टाइम पे इनको दो हजार बाइस में दो हजार चौबिस में हम जो हैं मूह तोड़ जबाब देंगे आप करेगा आपने पूरे अपने ओपनिंग कमेंट में हमारे विसाय से ले करके एक सब्द भी नहीं का क्या रही है आपने अच्छा आज दिवेट का मुद्दा रखा अलाग यह समय तो ठीक नहीं है बट क्रिवी यह इनका बार्तियंता पार्टी का इंटरमर्व सरकार का मामला है कि वह संगठर में क्या बदल करते। लिकिन कैस को श्याइर को लेकर के यह घान था हमारे यांओ की बहुत देर के ओंखेंulle थी घृआते आते बहुत देर कर दी तो तो अब जो है प्रदीप जी यह बहुत देर हो चुकी है अब यह सरकार में फिर बदल कर लाएं संगठन में फिर बदल कर लाएं मैंने पहले का इनका बैक्तिगत मामला है पार्टी का मुझे उस पर कुछ चिपनी नहीं करना है लेकिन अब चीजें हाथ से निकल गई है का ब देखिए यह समय चुनाओ से संबंधी चीज़ों पर बात करने का नहीं है और बात के अंता पार्टी की तो डियने हैं कि वह 365 दिन चुनाओं मोड में रहते हैं उनका उनको पता है कि हमें जनता से जूट बोलके फरेब करके चल कलके भै दिखाके सपना दिखाके बोट मां जोड़के बिनम निदिवेन हैं हमारे योगी जी से कि वह वैट सीन पे ध्यान दें जिस तरह से दोरा अभी करना शुरू किये हैं आउस दोरे में जा जरूर रहे हैं लेकिन उस दोरे में कम से कम आम पब्लिक से जो वहां पे पैसेंट एडिमिट हैं या उनके जो लोग है लोगों से बात करें कЬ ते और कानपूर म most ने बाते करी जेजा और को अधिकारी के अधिकारी को मिल नहीं रहा है तो अधिकारी कर रहा है कि अगंड pivot का है वो मिले हैं आम पब्लिक से अम लोगों से कि विपग्षी तर् jullie से मिले अच्छा आइडिया इंडिय 23 Linkैए उसको दुस्त कर दो देखें सरकार पाक्षी की पाठ्चा इंता पार्टी की एं तमाम संगततंत लोग संग उप्र эфф करता है की प्रहूं अब हो सकता है कि कि सफ़ाइब मोडिया को तलब किया गया है उनको हटाया जाएगा सर्मा जी बैठेंगे सर्मा जी ओ लेड़ी तो कास्ट पॉल्टिक्स चलेगी जातिये बांदा जाएगा ब्राह्मन उत्र प्रदेश का नाराज आज दो साल से दाई साल से तो हो सकता है दो दो ब्राह्मन मुखमंत दुप डिपी सीम हो जाए या हो सकता है सरमाजी का भी विकेट गिर है अब यह क्या होगा है तो सब्सक्राइब बदल होने जा रहा सरकार और संगिठन दोनों में तो दीब दीब स्वाभाविक है कि तुनाओ 22 में ज्यू है कुछ ऐसी रास्ति अस्तर पर या पुदेश अस्तर पर या घड़्डाय कहिए या महामारी कहिए सब्सक्राइब तो भविक है कि न सरकार इस पर चिंतित होगी कि उत्तर प्रदेश में जहां उसका जनाधार रहोत अच्छा है उसमें कोई कमी आ रही है उसंद लोग असंतुष्थ हैं जैसा कि पूरवपकता ने कहा तो ऐसा कुछ किया जाए कि जो असंतुष्थ हैं उनक परिवर्तन होना चाहिए होगी तुकि जो लोग संतुस्त है चाहे उसके साथ नामिन गुलन भाव चाहे ब्रामो का संतुस्त नहों ना हो या उसार राजभर का गठन बना है वो हो इनको दे करके सरकार जरूर जो है बिचार कर रही होगी याग वलाजने पीपाशिक के इसी दे जो है मीटिंग अगरा की होगी और कैसे जो है पब्लिक को 2017 की तरह अपने प्रक्ष में राया जाए इसके दे जो है कोई परिवर्तन सरकार कर सकते हैं पार्टी ने प्रिवर्तन हो सकते हैं जहां वो सी समझेंगे अप्ता करेंगी जिस तरीके से अभी कांग्रेस की जवाब दिया उन्होंने कहा कि भाजपा कुछ कर नहीं रही है उनको यह मताना चाहेंगे कि एक साल में जो बहतर कोविट प्रवंदन की ववस्ता भाजपा सरकार ने की है जो कांग्रेस सार के कांग्रेस सासन में सतर सालों में एक टेस्टिंग लैब था आज तीन सो टेस्टिंग लैब है प्रदीव जी इनको बता दीजिए कि भारती जंता पार्टी की सरकार में यह सब संभव हो पाया है और आज कोविट प्रवंदन में हम कितना बेहतर हमने काम किया जो पहली करोना की लड़ कर रहे हैं तीसरी लहर की जो समावना चल रही है उसको देखते विए भी बच्चों को कैसे सुरचित किया जाए उनकी अभिवाब को कैसे सुरचित किया जाए बहुत सारा काम किया है योगी जी 24-24 गंटे काम कर रहे है कोरोना पॉजिटी होने के बावजूद लगातार काम कर रहे है वर्च्वल मीटिंग भी कि आप फिल्ड में भी जा रहे है कोई शक नहीं है इमानदार सभी के नेता है बहुत बढ़ी है कि यह संगठन का नेना है सरकार में किसको सामिल करना है इसको नहीं करना है किसको थोन की के से करेगा करेगा सरकार के लोग मानि प्रदान मंत्री जी और राष्टी अध्याच जी सभी लोग बैट करेंगे कैश्व प्रसाद मौरिया को दिल्ली बुलाए गया है क्या माइने है इसके केंद्र में उनको इस्टब्लिस किया जाएगा नहीं देखें अभी मुखमंत्री है अब उनक है तो इसलिए उनको गुलाया गया है और बैटकों का दोर है आप उन चर्चा उतर प्रदेश को ले करके निशिती हो रही है क्योंकि तमाम चीजें है जो हमारे संग्ठनात्मक क्या फिर बदल अभी सारी चीजे टीम जो बन चुकी है उसमें आगे क्या काम करना है तो चाह का और कांग्रेस को भी जवाब देने का सवाल नंबर दो सर्मा जी कि को कहां किया जाएगा डिप्टी से लिए बहुत दिन से बात की जा रही है देखिए यह चर्चा है तो बहुत पहले जैसे ही वहाँ से आये तबीसे लोग चर्चा कर रहे थे कि डिप्टी सीम बनेंगे यह ग्रावबबाग और तो बंगला मिल जा रहा है तो तमाल चर्चा है चली चैनलों पर और वो हवा हवाई हो गई और जो भी था उनको एमल सी बनाना था है यहीं मूल निवासी यहीं उत्तर प्रदेश के वो है रिटायर्ड है प्री रिटायर्मेंट लिए उनको मिला है और वह यहां पर आएं क्योंकि यहां के मूल लिवासी है उत्तर प्रदेश के इसलिए उनको बनाए गया तेज तर्रार अदिकारी रहे हैं इसलिए उनका उपयोग जहां पर संग्ठन समझेगा वहां पर उनका उपयोग किया जाएगा मंत्री बनाना है यह क्या विवाग बना जाएंगे दलित नाराज है और बैकवाड का तो एक डिप्टिसियम ही है और क्यों है यहां भी चार्ण मुक्षमंत्री होंगे उप्षमंत्री होंगे देखे आपके सवाल में ही विरुधा भास है कि दलित नाराज है यह कहना गलत होगा कोई भी वर्ग चौवीस करोड जंता के मुक्षमंत्री आदरनी योगी आदे तिनाज जी ने बेहतर काम किया है बिना भेद भाव के निचले अस्तर तक गरीब कल्यान योजनाओं को पहुंचाने का काम किया है अभी पंद्रा करोण घरों तक गरीब गरीब जो अंतियोदय का हमारा लच्छ है उसके क्या है नाराज कोई नहीं अपरादी जरूर नाराज है गुंडे माफिया नाराज हो सकते हैं क्योंकि उन पर सकती की जा रही है जो ब्लैक मार्केटिंग करते हैं सफा के लोग या अनिदलों के लोग जब भी पकड़े जाते एक सो सरस्ट लोग पकड़ेगा एक आक्रिस स विनिद जी यह भी बात चल रही है साथ मंत्रियों से मुकमंत्री नाराज है उनको अटाय जाने की चर्चा चल रही है और चार मंत्री पद्ध पहले से खाली हो गए हैं तो एक बड़ा फिर बदल देखने को मिल सकता है क्योंकि मात्र साथ महिने ही बचे चुना को देखिए जो भी बद्ध खाली है या जो लोग जिन लोगों का काम आकलन करके हमारा संगठनता ही कर रहा है किसने बेहतर काम किया है किसने बेहतर प्रदर्शन किया है सभी लोग अपने हसाब से सभी ने काम किया है अब हमें लगता है कि हमको इनकी उप्योगता संगठन मे है तो हम उनको संगठन में वापस लेंगे और या मंत्री जिनको बनाना है मैंने आप से पहले भी कहा है कि हम अकेले डिसाइड करने वाले नहीं नहीं को बार करेंगे और दूसरी बात प्रदीव जी मैं जवाब जो सफा के मित्र वैक्सिनेसंगा autonomous रोगी मारे चाहिए इसके बाद एक बार बाठ हो चुकी है यह पार पार बार बात हो चुकी है कि मांपी मंगे ओपैब के बाह्न आपके बास बार बार उथा रहे है आपके बास आइंगे एक चोटा तब ब्रेक लेंगे तो चर्चा के सिलसे को आगे बढ़ाएंगे कि आखी अब मंत्री-मंडल का कौन सा फार्बूला होगा क्या चार उपु मुख मंत्री होंगे करनाटा की तरह या अब कंप किये जाएंगे केशव जी को क्या डिली में सेटल किया जाएगा ये सारी चर्चा हैं जो अभी चल रही है क्या सात मंत्रियों से जो नाराज़गी है उनको संगठन में वापस लाया जाएगा जैसे पहले एक बार मंत्री बंडल के फेर बदल में किया गया क्या होगा इस पर चर्चाश जारी रखेंगे लेकिन एक चोटे से ब्रेक के बाद आप देख रहे हैं के नियूस खबरों का सार्थी दूर कितना भी जा इस जुबां से दूर ना जा पाऊगे भी मर्द बोलो जुबां के सुब गोल्डी मसाले, खुश्पूर स्वाँ दैसा, तो रिष्टों में गुसा कैसा तुम में भी मैं हूँ, शुद प्लस पान मसाला आप देख रहे हैं के नियूस खबरों का सार्थी आपका स्वागत है, अनिल जी कुछ कहना चाह रहे थे अनिल जी अपनी बात रख सकते हैं अब जी प्रदीब जी मैं बिनीद जी के बातों का थोड़ा मैं सुन रहा था और मुझे बड़ा हसी आ रही थी कि कि उनके संगठन के लोग हैं और प्रदक्ता है, उनको शायद इतनी छोटी सी जानकारी पता नहीं है। सर्मा जी जो आये हैं जो प्री रिटाइड होके आये हैं और जिनको लाया गया बलकि आया नहीं जिनको लाया गया है और आदर नी कुछ खलवली होती है और कुवीड आ जाता है कि मोदी जी ने बनास के अलाबाग दर्जनों दिले को जिम्मेदारी सर्मा जी को दिया था जो अभी देख रहे हैं और वो डिरेक्ट रिपोर्टिक मुदी जी को करते हैं तो साथ इनकारी का भावा इनको सर्मा जी को लेके जानते हैं प्रदीब जी की उत्तर प्रदेश में दो डिप्ती सीम और एक मुखमंत्री है अधितनाथ योगी जी को अगर थुड़ा बहुत भी लें तो इनके अलाबा किसी की चलती नहीं है यहां पर अगर यहां पर चलती है तो सुनीर बंसल जी की चलती है अमित्ता जी क के करते हैं तो क invit एक दुरा बाता आस हमें इसको कि बना की बना दीजिए चलती आखिर किस की जी की ज़ती नहीं है उनसे जादा की चलती इक ट्रकी अ thesis आंने आपनी बारी पर बोलिजेके आप अपनी बारी पर बनीजेगा और जबाब भी लेती जहीं ना सब्सक्राइब लिए मैं तो इसलिए नहीं जवाब दे आ था उससरे माने को की डिस्टर्ब हो गाए उपनी बाती में कर लोगा थेonne लिए मैं खतन करनों मैं भज़ता वाजपा को पता को सुप्रीम कोट ने जो है शरकार भाजपा के अधिकारी के भाजपा के कर्च करता अब लगाया अंहों परदीब जी आप भी जानते हैं अब आठ मैना चुनाव का रह गया है चुनावी मोड में यह आचुके हैं जनता अभी अपनी त्राहिमाम से निकली नहीं है अभी दूसरा फेस गया नहीं है लोग परिशान हैं किसरे फेस का इतना दैसात है कि लोग बच्चों को घर से निकलना बाहर छोड़ दियें बच्चे की बैक्सीन का अता पता नहीं है अठारा से चोवालीस का वैक्सीन मिल नहीं गा है तालीस को पत जिन्होंने पहली डोज लगा लिए दूसरी मिल नहीं है तो यह सब जिम्मेदारी पहले यह पूरा करें तो नहीं कि अध्याव प्रक्राइब ने कहा भाजपा की वैक्सीन तो दिख रही है ना कि भाजपा क तो मिल नहीं रही है जादा माहिए नहीं रखते हैं लिए सक्तामे आप वाठे है आप लोगों ने पिछले चार साल से अख्लेश जादब को पोस्पोस के और आखिर में काम आ रहा है आपको काम आ रहा है अख्लेश जादब का काम आपको क्या लगता है कि अगर चार मकमंत्री होंगे एक दलित मकमंत्री भी बना दिया जाएगा तो लोग तो तो थोड़ा सा नाराजगी कम होगी न जो को लेकर के हैं प्रदीब जी आप तो बडिश्ट पत्रकार है और हमसे ज्यादा जानकार हैं आप जानकारी रखते हैं दलित बना देगे तो बना दीजिए उनके जो चम्चे पर लोग है उनको फाइदा नहीं हो जाएगा अगर दलित पो फाइदा होना होता तो चार साल आफ चार साल में हो प्रदार दीजिए सबसे बड़ी बात तो यह कि जैसे कि यह कहा जा रहा है कि एक दलित हो जाएगा एक पंडित हो जाएगा या इसे कुछ तो यह तो धर्म की और जाती की राजनीत हो गए जो यह हमेशा से करते हैं पार्टी है जो धर्म और जाती की राजनीती नहीं करती है यह कुछ भी नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो घर्म के लोगों को उसमें उतना ही संबाद मिलता है कैसे आप लोग बोलने के लाइक नहीं कैसे आप लोग देते हैं बात यह मुझे तो यह होता आज का जो आप लूगों का मुझे पुल जाता है कांग्रेस के यू राज ने चाहिना की मदद करने के अलावा और राकी क्या किया देश के अंदर क्या किया पाकिस्ताने बिर्यानी कहा बें आ schi यही आपका काम है मुद्दे की बात ना करके मुद्दे को बढ़का देना अगर यह सवालों को ही सुन लेते तो अपनी अब जैसे हम सब बैठें एक कमी बता रहें तो अगर यह उसको लिख करके नोट करके कोई भी अगर आगे उस दूर करने की कोशिश करने तो आज यह कमी उठाने वाले ही क्यों रहें लेकिन इनको सुनने की आदत नहीं है प्रॉब्लम तो यह है चलिए मैं यह कह रही थी कि धर्म की राजनीती यह हमेशा करते हुए आए हैं तो कि जाती की चल रही है कभी मुस्लिम को हिंदू से भड़का देना कभी हिंदू को मुस्लिम से कभी सिख से कभी कहीं कुछ कर देना और किसी के पक्ष में कभी खड़े नहीं होते हैं चाहे वो किसान हो चाहे वो महिलाओं हो इनके राज में सबसे जादा बलात्तार बढ़े हैं इनके ही राज में डूखिये जरुजार प्रिकार किसी के लिए काम ने कर रहे हैं मैंसे ब्रषटाचार कर तो इनके मंत्री इनके विधायक आराम से जी सकें फिर उतना ही काम किया जा रहा है कि नाम हो रहा है पेपरों पर के सड़क बन रही है सड़क पर कितने गड़े गड़े हैं उनका कोई ठीकाना नहीं गड़्धा मुक्त बोला था कि सड़के होंगी ग्रहय योगी जी ने अब इस बात हो गए आपकी आपके बतारों जीपी सिंग साब आप यह जो मॉडल की बात चल रही है कि करनाटक में चार उप मुकमंत्री बनाए गए क्या यहां पर चार उप मुकमंत्री बनाने से कोई फादा दिख रहा है आपको अभी आट मैंने बाकिये सरकार के बहुत ज्य कि कहने की बातें बड़ी-बड़ी हैं लेकिन हमारे यहां जो चुनाव होते हैं सभी राजनेतिक दर्फ चाह जो भी पाल्टी हो सभी उसका जाद के नाम से ही टिकेट देने में हो चाह हर देगे वह उसका उपयोंग करते हैं तो यह बनाया जाता ऐसा कुछ किया जाता है अगा इसी दशम से निया जाया है कि कुछ उसको फायदा मिले तो स्वावभाह कुछ कि इस पायदा दीवों मिलेगा लेकिंटेसे करते हैं जो एक कि शर्मा की इंट्री हुई है, उनको महत तो मिल रहा है, आपको नहीं लगता कि यहां पर बंतल जी भी बहुत महत पूर्ण है, तो आरोप लगेंगे कि तीन-तीन मुख मंत्री हैं। तो अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है, अभी योगी जी मेरा उनकी चवि ऐसी है कि बहुत ज्यादा उसे दख्रण दाजी नहीं होगी, यह जो लोग लाया जा रहे हैं, तो बेहतरी के लिए लाया जा रहे होंगे, कुछ बेहतरी और हो, लोगों को जो है, कुछ और सुधाय मि सब्सक्राइब करें लेकिन फाइदा नहीं हुआ था आपको लगता कि अभी फाइदा होगा कुछ मंत्रियों को उटा करके नए मंत्री बनाने से पाइदा जिसको भी हताया जाएगा अंदर से जरूर नाराज होगा भले वो पार्टी के साथ कहें के रहेंगे लेकिन यह कि कुछ अंचर पड़ सकता है ज्यादा अंचर को उससे नहीं पड़ता है जनता के मन में जो है वहीं रहेगा उसमें बहुत जाना बदलाव नहीं होत आक्सिजन को ले करके दवाओं को ले करके और तमाम चीजों को ले करके लोगों में नाराजगी है इस नाराजगी को दूर करने के लिए भी आरसेत और विजेपी सरकार और मिलकर के काम कर रही है आपको क्या लगता है कि उन्हें क्या करना चाहिए कैसे दूर होगी यह ना परिश्चितियां अमेरिका जैसा देश जब नहीं दूर कर पाया तो अपने यहां तो बहुत आबादी है तो महामारी है इसमें सभी को बैट जे पाना किसी भी सरकार के दे संभों नहीं है किसी की भी सरकार हो तो डगबबग हो जाएगा चूंकि जो भी पक्षित बादिया ह है कि यह हो रहा है हारी कहने से नहीं हो सकता है इन्हों को कुछ अपने राजनाशिक आंदोलन करने चाहिए थे इस दौरान आपसे सवाल लोगा सिपी सिंग साब 26 तारीक से किसान आंदोलन तीर से सुरू हो रहा है अब आंदोलन का उसका प्रवाव सवाविक है जब सकता है बहुत जारा तो नहीं लेकिन कितने किसान उसमें सामिल होते हैं उस पर डिपेंड का ओरिजिनल किसान सामिल होता है कि नहीं होता है उस पर डिपेंड करेगा यह जिस तरह से दिल्ली के चुना हुए और जिस तरह से वेस्ट मेंगॉल का चुना हुआ क्या कहेंगे आप उसको ले करके जो चुना हुए है भारती जनता पार्टी जैसा रेजल्ट चाहती थी अलग उसको फायदा हुआ है लेकिन वैसा रेजल्ट नहीं मिला है यही जो धर्वी को रहा हुआ है इसी को ले करके पार्टी कुछ बदलाओ तरहाखाल प्रदीस में करना चाहेगी ठीक है आसरा सेख जी आप कुछ कहना चाहरी थी देखे मैं यह कह रही थी कि जैसा कि अभी सीपी सिंग साब ने कहा कि जो है किसी की भी सरकार होती तो जो है बैड नहीं मिलता या ऑक्सीजन की कमी होती चलिए कमी तो हर जगा कहीं कहीं कोई न कोई रह जाती है लेकिन जिस तरीके से जो चल रहा है ऑक्सीजन बैड की जिस तरीके से किल्ड जो है मेरे खुद को मामा की भी डेफ हुई है इसी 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 कॉरोना की वज़े से उन्होंने जो बात कहीं उसका उत्तर दे रहें जो बात कहीं तो यह किल्लत नहीं किसी की भी सरकार होती तो उसके लिए बचाव कार भी किये जाते ना बचाव कार तो कोई हुए कांग्रेस की सरकार होती तो जैसे की लूट पहले किया था लोगों ने एक रुपिया बेज़ते थे तो कहते थे कि तस पैसा पहुंसता है वही हालात होते हैं और आपने सब्सीडी में क्या किये बारा ने लिए आपने उज्वला योजना या उसके बाद गैस सिलेंडर का जो सब्सक्राइब है और जो है चीजों को को ले जा रहा है और हर बात को हर बात का जवाब कॉंग्रेस नहीं होता है उससे उपर उटके चुकला जी को सुचना चाहिए कि उपर हो गया साथ कांग्रेस कांग्रेस देश नहीं है यहीं बात है तो चाहिए बड़ा सरकार और कितनी सरकार हो कहीज नहीं कंभी मैं कमियां की बात करों werde कांसा राज कौन सा एसा आपने में प्रदेश कि अगर गलत हुई वह नहीं होना हो चाहिए था है प्रदेश की सेवा में लगे रहे जी जी मैं जराब देता हूं आपको तुरा अगर आपने मुख्यमंत्री की पिता जी की बात की तो तुरा साथ किछे चलिए जराब सुन लीजिए जराब सुन लीजिए हैं आपको परिवार से कोई मतलब नहीं है अब हम अपने पिता भक्त हो गए देखे यहीं तो है इस पार्टी के अंदर वह गलत भी करती वह गलत भी करती है न उसको गति देखो मैंने अब मोदी जी आखू आशू बहाद ये पुरा देश रो रहा है पुरा विच्छ रो रहा है उसकी कोई बात नहीं कर रहा है क्या हो गया अरे बाए अकल भी आड़ी बात पर जिसको मोदी जी ने आके तोड़ दिया है आप उसकी रात्मत करिए कि अगर मेंडन है यह तो लिपक वह'll it not plans अपलंग आपने अपलोग आपस बाड़ानि वान्पाइब अपने नियатыш करों पर आप 5 अब करना जानते हैं कुछ भी लेके उर्गे सब्सक्राइब को जूते से मारेंगे यह दो लोग तो ब्रह्मान ने आपको ठीका देदिया क्या ब्रह्मान सम्झेंगे कि पासे आपको मुझे को किसी ने किसी ने किसीने नुक देखने क्या रहा है कि साथ मंत्रियों को काड़े जा सकता है कौन को नुख सकते हैं आपकी नजर में यह अब सर्व मैं देखिए मैं सरकार में तो नहीं यह बिनीद्गी जाजते होंगे लेकिन मैं फिर कह रहा हूं परदीव जी साथ नहीं सतर को हटा दीजिए कोई फरक नहीं पड़ने वाला सर आप मैं मैं मुझसे क्या बुलवा रहा हूं आप खुद जानते हैं इस चीज को इसके बाद यूपी की जनता आपको बिदा कर देगी आप मच्च में जाके बखेंगे अगर अखलेश जादा अगर अखलेश दो अजार बाइस तक आपने ड़क्सिन नहीं लगवाई ना तक अखलेश जादा बाके इस पूत ने पूतनिक फाइजर और मोर्णा की एक वैक्सिन लगवाएंगे अगर आप अपर जनता को चिदा मत करिया अगर आप 2022 तक नहीं लगवापाएं को भी सिल्ड बाइस पाकी वैक्सिन तो 2022 न हम अखलेश जाद अब आपके एक पूतनिक फाइजर अब्डो थीक है तो लगवा जिनको संगठन में लाए जा सकता है प्रदीप जी देखे किसी भी मंतरी का नाम लेना या किसी संगठन के विक्ति का नाम अभी लेना जब तक कि निरना आ नहीं जाता है हमारे संगठन का जिन लोगों ने किया उनके काम के आधार पर उनका अखलन करके किसको समयजित करना किसको संगठन में लेना है और किसको सरकार में रखना यह हमारी सरकार प्रदीट करेंगी और विपक्त यह सवाल खड़े करेगा ना कि दो-दो मुक्त मंत्रियां को देखिए प्रदीप जी वह हमारे पार्टी के नेता है आज की समय में मल्सी है और सभी को खाली एके सर्मा जी को ही नहीं यह सिर्फ आप सब के चैनलों की महरवानी है कि इतना हाइट दे देते हैं जैसे कि पहले चला दिया गया को बन गए उनको अनली जीका आवास लाट हो गया। यह सब आप सब कह सकते हैं लेकिन हमारे कि लिए प्रतेट जितने भी विदानपरसा सदस्य हैं या विधायक है विधायक बराबर है और सभी के लिए प्रवक्ता बनके चैनल पर बैठें तो आप क्लियर करें ना जिन ने सब्सक्राइब को ब्रश्ता चार करें यूगी जी मोडी जी और मित्सा जी और सरमा जी को कम से कम काप जूल जाएगा इतना काम कर लेए पाइए लोगों को लॉग्री मांगने वाले को लाठी मारते हैं अपने भाइक फर्जी सर्टिफिकेट पे जो नगडी दे रहे हैं यह मंत्री का मंत्री का हाल है तो इनको जरूर अपके समय के जो भूमाफिया थे जेल के सलाकों के पीछे हैं कि मंत्री जी के भाई में कैसे सिलेक्ट हो गए गरीब लोगों का हक मार दिया गरीब ड्रामडों का हक मार दिया देखे प्रदीप जी इन्हों ने आरोप लगाया आरोप लगाने के बाद जो भी आरोप है सब्सक्राइब लगा रहा हूं मैं सब्सक्राइब जाद जाद आप जो सवाल पूचा कि आप उच्ता जवाब दीजे अपलाद पार्यल कमेंट के लिए चलते हैं सब्सक्राइब की सरकार निस्पच्टा के साथ कोई भी लाजी तो इदार उधर की ना बात कर यह बता की कारवा क्यों लुका है यह बताएं समाज बादियों के काम अभी जन्ता को आ रही है को विड में उसकी सब्सक्राइब आपके पास सिंग साब आप बताएं कि यह जो फेल पदर चल रहे होने वाला है जिसके बादा लुमा गुमर रहे हैं आप क्या लगता है कि इन सबसे कोई फाइदा मिलेगा सब्सक्राइब सरकार और संगेटन को आपका फाइनल कमेंट है जो भी परिवर्तन किये जाएंगे परिवर्तन करने वाले इसी दरस से करते हैं कि फाइदा मिलेगा फाइदा कि यदि वह प्रभावी लोग है तो कुछ थोड़ा बहुत जरूर फाइदा मिलता है बिल्कुल तो फाइदा नहीं मिलेगा लेकिन हंदेश परसेंट मिल जा है लेकिन कुछ 15 परसेंट 10-20 परसेंट जो है उसका फाइदा हर पार्टी को होता है जहां करें जो पार्टी करे तो यह दि कोई परवर्टन होता है चाहर इस दर्वें हो इक है साना सेगी आपका फाइनल कमेंट देखिए इनको कोई फाइदा नहीं मिलेगा इसलिए क्योंकि चाहे महिलाएं हो चाहे यूथ हो और चाहे दलित हो और चाहे किसान हो नहीं रोजगार मिला है और महिलाओं क नौकरी में इन्होंने दो लाग नौकरी का वादा किया पंद्रा लाग देने को कहा बलकि एक चीज और एक चीज छोटी कहना चाहूंगी दाइडाई सो रुपए मोबाईल के लिए इन्होंने जमा करा है मोदी जी के नाम से वो उसका आता पता आज तक नहीं है इतना बड़ा ब्रश्टाचार मोदी जी के नाम से किया गया तो जनता हर तरीके से इनसे बदला लेगी और जवाब देगी और किसी भी तरीके से अब कोई परक नहीं पड़ता है बाजपा का हर एक इंसान रश्टाचारी चोर है सब प्रदीब जी अगर आधर निये योगी जी अपने आठ मेने के काजकार में उत्तर प्रदेश के सभी जनता को अठारा बर से लेके ऊपर सब को दो दो डोज वैक्सीन की ववस्ता इन आठ महीने में कर दे उनसे उनको फैदा मिलेगा जो कोबिड को किसरी तीसरी तीसरी लहर की जो चर्चाय हो रही है उसका प्रबंधन कर लें अच्छे से ताकि आने बाले समय में जनता को परेशानी नहों अपना लोगों को सुरक् करता है आज काज करता उनका परेशान है तो जैसे दूर करेंगे जनता की नाराजगी और सासी साथ में अपने सांसदों और विदायकों की नाराजगी देखिए ना ही हमारे विधायक ना ही हमारे सांसत कोई नाराज है अपने जिले की छेतर की जनता के लिए अगर कोई पत्र लिखता है तो उसको नाराजगी नहीं कहा जा सकता सभी अपने छेतर के विकास के लिए सभी अपने छेतर के कारे के लिए पत्र लिखते हैं उसको ना किया जो स्वास्ति की सेवाओं में बहतर का हो विजली का हो पानी का हो सभी चीजों में बहतर काम करने वाली यूगी सरकार इसी लिए विश्वास चंता करेगी और आप देखिएगा पुना 2022 में परचंद मुम्मत के साथ भादपा सरकार बनेगी यह लोग सिर्फ सपने तो श्वास ना जाता है आपके बार चार्सो पार आपकी बार चार्सो पार जाहिए आप लोगों को जाहिए आप लोगों की सरकार बनाएगी 2022 में दुबारा रिपीट करेगी जैसे केंदर में सरकार रिपीट हुई है लेकिन विपक्ष का मानना है कि अब वो चाहे कुछ बीकर ले वह सरकार रिपीट होने वाली नहीं है विपक्षिका में सा यह दावा करता है लेकिन श्रीपिस इंग साब का कहना कि जो चीज़े चल रही है उससे थोड़ा बहुत साधा जरूर हो सकता है कि यह पाधा कोलकाटा में क्यों नहीं वा यह फादा दिल्ली में क्यों न झाल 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 झाल